अगर आपने Spider-Man No Way Home देखी है तो उसका पोस्ट रेडिक सीन तो जरूर देखा होगा और वो सीन आने वाले मूवी Doctor Strange in the Multiverse of Magnus का टीजर था जिससे देखने के बाद से फैंस उस मूवी का बेस सबरी से इंचजार कर रहे है इसी बीच अब एक ऐसी खबर सामने आई है जिससे फैंस की एक्टाइप में दुगनी हो जाएगी बताया जा रहा है कि Doctor Strange in the Multiverse of Magnus में Iron Man भी नज़र आएंगे लेकिन कुछ ट्विस्ट के साथ आफिर क्या है वो ट्विस्ट जानने के लिए देखिए इस वीडियो को लास्ट तक Hello Friends, मैं हूँ संस्कृती और स्वागत करती है आप सभी का मीडिया दरबार एंटेटेंमेंट चानल के खास शोग हवर ट्रेलिये में Doctor Strange in the Multiverse of Madness फैंस के लिए बेहद ही खास होने वाली है एक ओर जहां Doctor Strange खुद से लड़ते हुए नजर आएंगे तो वही दूसरी ओर Iron Man भी इस मूवी में नजर आकते हैं लेकिन फैंस को एक निराश कर देने वाली बाद यह है कि Robert Downey जूनियर इस किरदार को नहीं निभाएंगे अब आप सोच रहे होंगे कि Marvel Robert Downey जूनियर को आज Iron Man बदलने के बारे में सोच भी कैसे सकते हैं और उनकी जगा आखिल लेगा कौन Robert Downey जूनियर is replaceable है और वह Marvel Cinematic Universe के दिल की धड़कन थे तो Marvel किसी और को ऐसे रोल में क्यों लेंगे जिसे कभी बदला ही नहीं जा सकता तो हम आपको बता दे कि Marvel अफियेट में ऐसे करने की कोशिश नहीं कर रहा है जी हां टोनी स्टार्क यानि Iron Man के रूप में Robert की legacy लाज तक बरकरा रहेगी हम आपको बता दे कि फिल्म में Hollywood के सूपर स्टार टॉम क्रूज आरन मान यानि टोनी स्टार के किरदार में नजर आएंगे वहीं टॉम क्रूज का आरन मान सूट दी लाल नहीं बलकि सफेद होगा वैसे याद दिला दे कि Iron Man का किरदार सबसे पहले टॉम क्रूज को ही ओफर हुआ था लेकिन किसी वज़े से जब बात नहीं बनी तो फिर Robert Downey Jr. ने इस किरदार को निभाया अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि Iron Man तो थेनों से लड़ते हुए मारे गई थे तो अब वैवापिस कैसे आ रहे है तो हम आपको बता दे कि क्योंकि Dr. Strange की ये मूवी का टाइटल ही Multiverse of Madness को लेकर है जिसमें कई यूनिवर्स के केरेक्टर्स हमें देखने को मिलेंगे तो टॉम क्रूस का ये Iron Man भी उन अलग यूनिवर्स में से ही होगा जिसनके मूवी में क्यान्यों भी छोटा हो सकता है अब आप Iron Man के इस नए अन्दास के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फिलाल के लिए इतना ही ऐसे ही अपने फेवरेट्स मूवी की लेटेस अपडेट्स के लिए स्टेए त्यून तू मीडिया दर्वार एंटर्टेंमेंट चानल थैंक यू